हाई मैं अभी हूँ एक railway station में और यहाँ पे एक मेरे साथ incident हुआ था तो मुझे लगा कि इस बात को तो पक्का शेर करनी ही चाहिए थी तो यह वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा क्या है कि मैं कहीं भी वीडियो बनना शुरू कर देता हूं यह मेरी आरत सी बन गई तो मुझे फर्क नहीं वड़ता देख पा रहे हैं मैं अभी railway station में हूं बढ़ा दूँ आपको यह कि ट्रेन जैसे इस एक station पर रुकी और उस station पर रुक के दो मिनट जस ट्रेन रुकी थी और वहां से वह चलना शुरू हुई और आप यकीन नहीं करेंगे प्रेन पूरी र तो में हुई और दो-चार लड़कों ने तीन-चार लोग जैसे बाहर निकले मतलब बाहर निकले हुए थे अभी सही जगह पे नहीं पहुचे थे उनका कून चार्जिंग में था चार-फांच फोन लेके वहां से गाए तो आप यकीन भी करेंगे प्रा स्टीशन में चोर- चक्तों में बहुत जाद हैं मिल जाते हैं तो केरियों दोस्तों ध्यान रखना इस चीज़ कोई भी सामान अपने से अलग मत करना क्योंकि ऐसा भी होता है यह मैंने इस दिन भी देखा पहले भी मेरे साथ को चुका है तो यह बात को ध्यान में रखे अपने मोबाइल फोन अपने से दूर ना रखे इससे आप फोन चार्जिंग बैठा के अलग हो जाते हो दूर वा जाते हो याद चलो ठीक है चार्जिंग हो रहा है तो इस सीच का ध्यान रखे कोई आपका फोन लेके भाग भी सकता है तो आनि आप इस वीडियो में देख लो कैसे क्या हुआ लो कि आप है तो इसा है तो इसमें चार फोन डाइब हुए थे तो एक भाई का फोन मिल गया था साज इतने से एक चोर पकड़ा भी गया था जो कि पोलिस ने इसको पास्नली रखा तो एक भाई का फॉन मिल गया तो भाई दोग आप सब आगे से इस बात का भी ख्याल रखें अपने लगेज यो भी है अपना जो भी सावान है तो सही जगा पे रखें अपने पासी रखें साथ कि आपकी ऐसे चोरों से अपकी सामानी बच्चे रहे हैं तो देख पा रहे हैं पोलीस एक फोन को रिटेन करने हाथ एक भाई को अरली पेंगोली में भाई बोल रहे हैं कि हाँ इस फोन मिल गया लेकिन बाकी लोगों मिलाने है कि अपकी बाकी बाकी अरेख जब से अरेख लेख चरिया नहीं तो लोगए बहुत इस घ्ड़ उस्जब कि रहे हैं अपकी बाकी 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 पहाँएएग!